अब जनरली हमसे ये पूछा जाता है कि आखिर इतना कम हो जाता है, ऐसा क्यों है? क्यों? क्योंकि माँ के शरीर में जब भी खून बनता है तो बच्चे को ट्रांसफ़र हो रहा है और शुरुआत के महीने से लेकर आखिर महीने तक जनरली ये दो से तीन ग्राम कम हो जाता है। और जो हम नॉर्मल वेजिटेरियन डाइट खाते हैं, जो सब्जियां वगैरह खाते हैं, उनसे जो आयरन एब्जॉर्ब होता है वो करीब थर्टी परसेंट ही एब्जॉर्ब होता है। और जो हमें रिक्वायरमेंट है बॉडी में तो उतना हम अपनी नॉर्मल डाइट से सप्लाई नहीं कर पाते, इसलिए खून का लेवल कम हो जाता है। इसीलिए उसे बढ़ाने के लिए आयरन की गोलियां दी जाती है। अब खून के निर्माण में आयरन की गोलियों के साथ साथ और भी चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि जो हीमोग्लोबिन है उसमें हीम पार्ट है वो आयरन से बनता है, लेकिन जो ग्लोबिन है वो एक प्रोटीन है, तो इसलिए हमें आयरन के साथ प्रोटीन सप्लीमेंट भी देने होते हैं। और इन दोनों को बनने के लिए विटामिन सी और जिंक की रिक्वायरमेंट भी आती है और एक विटामिन बी ट्वेल्व भी चाहिए होता है। तो इसलिए जब भी आपके शरीर में खून की कमी होती है तो आपको आयरन के साथ vitamin B one, B two, B three, B six, B twelve, folic acid दिया जाता है, विटामिन सी दिया जाता है और जिंक दिया जाता है और साथ में प्रोटीन पाउडर पीने के लिए बोला जाता है, ताकि एक सही तरीके से खून का निर्माण हो सके और बच्चे को भी ये सारे मिनरल्स, विटामिन्स और प्रोटीन ट्रांसफ़र हो सके और बच्चे का वज़न बढ़ सके, बच्चा कमज़ोर पैदा ना हो और बच्चा अपनी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग कर सके और रोग से लड़ने की शक्ति पैदा करे। अब खाने पीने में ऐसा क्या इम्प्रूवमेंट करें कि अपने शरीर में इन सब चीज़ों की कमी ना हो? तो ये आप सभी जानते हैं कि आयरन हरी सब्जियों में काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। हरी सब्जियां यानी कि पालक हो गया, बथुआ हो गया, मेथी, इसके अलावा गाजर है, केला है, दूध में भी काफ़ी थोड़ा आयरन पाया जाता है, खजूर के अंदर पाया जाता है, अंजीर के अंदर, फिक्स के अंदर, डेट्स के अंदर भी काफ़ी होता है। आयरन के लिए चुकंदर और गाजर का जूस नींबू और आंवला डालकर डेली पिएं और थोड़ा अनार उसमें मिला लें, तो ये बहुत ही बेस्ट तरीका है अपना ब्लड लेवल बढ़ाने का। इसके अलावा एप्पल और संतरा भी आप ले सकते हैं। संतरे के अंदर विटामिन सी होता है जो आपको आयरन के एब्जॉर्प्शन में फ़ायदा करता है, इसके साथ ही हीमोग्लोबिन के सिंथेसिस में भी फ़ायदा करता है। और आयरन के लिए अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो red meat is a very good source for the iron, यानी कि मीट है, लाल मांस बोलेंगे, और इसके अलावा लीवर है, फ़िश है, इन सब के अंदर भी आयरन काफ़ी हद तक होता है। और जो नॉन वेजिटेरियन हीमोग्लोबिन होता है उसमें हीम होता है, वो डायरेक्टली एब्जॉर्ब होता है, यानी कि उसका एब्जॉर्प्शन बेटर होता है वेजिटेरियन आयरन के बजाय। तो आप अगर वेजिटेरियन, नॉन वेजिटेरियन अगर आप खाते हैं तो डेफिनेटली आपके लिए बेनिफिशियल है, आपके शरीर में खून की कमी काफ़ी हद तक रोकी जा सकती है। इसके अलावा दूध, दही, छाछ और पनीर वगैरह ले सकते हैं, जिससे कि आपको प्रोटीन का सप्लीमेंट मिलता रहे। हरे मटर हैं, चने हैं, दालें हैं, ये भी आप साथ में लें और नींबू पानी और नारियल पानी आप साथ में लेते रहिए ताकि आपको आपके शरीर में बाकी मिनरल्स और विटामिन्स की कमी ना हो, ब्लड का सिंथेसिस प्रॉपर हो सके और रोग से लड़ने की शक्ति भी आ सके। इसके बाद भी अगर आपका हीमोग्लोबिन का लेवल 8 ग्राम या 7 ग्राम या 10 के नीचे है तो डेफिनेटली आपको डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। डॉक्टर अगर आपको ये बोलते हैं कि आपको आयरन की गोली से बेनिफिट हो जाएगा तो सुबह शाम हो सकता है कि दो टाइम आपको गोली लेनी पड़े, और नहीं तो आजकल इंजेक्शन्स भी बहुत अच्छे आ गए हैं जिनसे कि नॉर्मली किसी प्रकार का कोई रिएक्शन नहीं होता है और जनरली एक या दो डोज लगाने से ही पूरे आयरन की जो रिक्वायरमेंट है वह पूरी हो जाती है। वो पचास एम एल नॉर्मल सलाइन के अंदर घोल कर लगाया जाता है, कार्बोक्सी माल्टोस के नाम से आता है और उसे पाँच से दस मिनट के अंदर आईवी आयरन के थ्रू, आईवी इंजेक्शन के थ्रू लगा दिया जाता है, जिससे कि आपके शरीर में रिक्वायर्ड आयरन की क्वांटिटी पूरी हो जाती है। और इसके अलावा यदि बहुत ही ज़्यादा कम है हीमोग्लोबिन का लेवल और आपको बहुत ज़्यादा परेशानी आ रही है और आपका इतना टाइम नहीं बचा है कि अब आप डिलीवरी से बहुत पास आ चुके हैं, तो डेफिनेटली फिर ब्लड चढ़ाने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं बचता है। तो एक लाइफ सेविंग मेज़र के रूप में ब्लड हमेशा खून की कमी वाले पेशेंट्स को चढ़ाया जा सकता है और उसके साथ में कैल्शियम के इंजेक्शन्स वगैरह भी लगाए जाते हैं ताकि ब्लड में कैल्शियम का लेवल कम ना हो। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको, वीडियो से आपको एक अच्छी जानकारी मिली होगी और अगर आपको लगता है कि वीडियो नॉलेज वाला था, आपको बेनिफिशियल लगा, तो आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स से ज़रूर शेयर कीजिए। और यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारे अगले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।